Hello friends, welcome to our channel. हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है पर्यावरण प्रदूषण पर निबंध। तो फ्रेंड्स, इस निबंध को हम स्लोगन्स के साथ लिखेंगे, क्योंकि जब हमारी सरकार पर्यावरण प्रदूषण के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए अभियान चलाती है तो वो भी स्लोगन्स का ही यूज़ करती है। तो इसीलिए हम भी अपने निबंध में स्लोगन्स का यूज़ करेंगे, जिससे हमारा निबंध जो है वो और भी ज़्यादा इम्प्रेसिव हो जाए। तो चलिए एक बार इसके हेडिंग्स देख लेते हैं कि हम इस निबंध में क्या-क्या लिखने वाले हैं। तो इस निबंध में सबसे पहले हम प्रस्तावना लिखेंगे, जिसमें हम पर्यावरण प्रदूषण के बारे में बताएंगे, परिचय देंगे। देन हम लिखेंगे पर्यावरण प्रदूषण का अर्थ, कि पर्यावरण प्रदूषण आखिर किसको कहते हैं। देन हम लिखेंगे पर्यावरण प्रदूषण के प्रकार। इसमें हम जो चार प्रकार के प्रदूषण होते हैं उन सभी प्रदूषणों के बारे में थोड़ा-थोड़ा लिखेंगे। देन हम लिखेंगे पर्यावरण प्रदूषण के कारण, कि किन कारणों से आखिर प्रदूषण होता है। देन हम पर्यावरण प्रदूषण के दुष्प्रभावों की चर्चा करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट हेडिंग में हम लिखेंगे पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के उपाय, कि हम किस प्रकार से पर्यावरण प्रदूषण को रोक सकते हैं। देन हम उपसंहार लिखकर इस निबंध का एंड कर देंगे। हम अपने निबंध में एक स्लोगन स्टार्टिंग में लिखेंगे, एक स्लोगन लास्ट में लिखेंगे और एक स्लोगन हम निबंध के बीच में किसी हेडिंग में लिखेंगे। तो चलिए इस निबंध को पढ़ना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिखा है, सब मिलकर प्रदूषण को मिटाएं, पर्यावरण को स्वच्छ बनाएं। आगे हम प्रस्तावना लिखेंगे। प्रस्तावना, पर्यावरण के सभी घटकों जैसे वायु, जल, मृदा आदि का प्रदूषित होना पर्यावरण प्रदूषण कहलाता है। पर्यावरण प्रदूषण आज के समय में एक वैश्विक समस्या बनता जा रहा है, जिसके कारण पूरी मानव जाति का भविष्य संकट में आता नजर आ रहा है। पर्यावरण प्रदूषण के कारण आज ग्लोबल वार्मिंग जैसी विकट समस्या नजर आ रही है। अगर समय रहते इस समस्या का समाधान नहीं किया गया तो शायद आने वाले समय में यह जहरीला वातावरण पृथ्वी पर प्राणी जगत के जीवन हेतु एक खतरा बन जाए। देन हमारा नेक्स्ट हेडिंग है पर्यावरण प्रदूषण का अर्थ। प्रदूषण पर्यावरण में दूषक पदार्थों के प्रवेश के कारण प्राकृतिक संतुलन में पैदा होने वाले दोष को कहते हैं। प्रदूषण का अर्थ है हवा, पानी, मिट्टी आदि का अवांछित द्रव्यों से दूषित होना, जिसका सजीवों पर प्रत्यक्ष रूप से विपरीत प्रभाव पड़ता है। सरल शब्दों में पर्यावरण प्रदूषण एक तरह से पर्यावरण को दूषित करने की प्रक्रिया है। पर्यावरण प्रदूषण हमारे आसपास के अवांछनीय परिवर्तनों का प्रभाव है, जो पौधों, जानवरों और मनुष्यों पर हानिकारक प्रभाव डालते हैं। नेक्स्ट हेडिंग है हमारा पर्यावरण प्रदूषण के प्रकार। पर्यावरण प्रदूषण के मुख्य प्रकार हैं वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण।
इन सभी प्रकार के प्रदूषणों का पर्यावरण पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। वायु प्रदूषण। वायु हमारे जीवन के लिए सबसे महत्वपूर्ण घटक है। वाहनों और औद्योगिक इकाइयों से निकलने वाला धुआं तथा रसायन वायु को प्रदूषित करता है। वायु प्रदूषण के कारण सांस की बीमारियां, आंख व नाक में एलर्जी, गले में जलन, त्वचा रोग, फेफड़ों में संक्रमण आदि होता है व तंत्रिका तंत्र पर बुरा असर पड़ता है। जल प्रदूषण। जल प्रदूषण हानिकारक पदार्थ जैसे रसायनों या फैक्ट्रियों के अपशिष्ट आदि का नदी, झील, महासागर या पानी के अन्य स्रोतों में जाकर मिल जाने से होता है। दूषित जल पीने से मनुष्य के साथ साथ अन्य जीवों के स्वास्थ्य पर भी हानिकारक प्रभाव पड़ता है। मृदा प्रदूषण। मृदा प्रदूषण अधिक मात्रा में कीटनाशकों, उर्वरकों व रसायनों की उपस्थिति के कारण हो सकता है। यह मिट्टी की गुणवत्ता को खराब करता है। ध्वनि प्रदूषण। बढ़ता शहरीकरण, परिवहन व खनन के कारण शोर की समस्या गंभीर रूप लेती जा रही है। विवाह, धार्मिक आयोजनों, मेलों, पार्टियों में लाउडस्पीकर का प्रयोग और डीजे के चलन भी ध्वनि प्रदूषण का मुख्य कारण है। उच्च शोर के कारण मनुष्य को उच्च रक्तचाप, उत्तेजना, हृदय रोग, आंख की पुतलियों में खिंचाव, मानसिक तनाव व अल्सर जैसे रोग हो सकते हैं। पर्यावरण प्रदूषण के कारण। आधुनिक युग में मानव ने केवल निजी स्वार्थ को देखते हुए पर्यावरण में जहर घोलने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। आज जहाँ देखो वहीं पर कचरे के ढेर नजर आते हैं। सड़कों पर वाहन ही वाहन नजर आते हैं। कारखानों से निकले अपशिष्ट पदार्थों से नदियां दूषित होती जा रही हैं। अन्न भी कीटनाशकों की सहायता से उगाए जा रहे हैं, जिनसे नई नई बीमारियां पनप रही हैं। तीव्र औद्योगिकरण, शहरीकरण, जनसंख्या वृद्धि पर्यावरण प्रदूषण के प्रमुख कारणों में आते हैं। पर्यावरण प्रदूषण के दुष्प्रभाव। पर्यावरण प्रदूषण के कारण मानव के स्वस्थ जीवन को खतरा पैदा हो गया है। खुली हवा में लंबी सांस लेना मुश्किल हो गया है। गंदे जल से सिंचाई के कारण कई बीमारियां फसलों के माध्यम से मनुष्य के शरीर में पहुंचकर घातक बीमारियां पैदा करती हैं। भोपाल गैस रिसाव के कारण हजारों लोग मर गए। प्रदूषण के कारण वर्षा, सर्दी, गर्मी का चक्र भी ठीक नहीं है। सूखा, बाढ़, ओला आदि प्राकृतिक प्रकोपों का कारण भी प्रदूषण है। पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के उपाय। तो फ्रेंड्स, इस वाले हेडिंग में हम रोकने के उपायों के बारे में बताएंगे और एक स्लोगन लिखेंगे। विभिन्न प्रकार के प्रदूषण से बचने के लिए अधिक से अधिक पेड़ लगाए जाने चाहिए। सड़कों के किनारे घने वृक्ष होने चाहिए। आबादी वाले क्षेत्र खुले हों, हवादार हों, हरियाली से ओतप्रोत हों। कल कारखानों को आबादी से दूर रखना चाहिए और उनसे निकले प्रदूषित अपशिष्ट को नष्ट करने के उपाय सोचने चाहिए।
तो फ्रेंड्स, स्लोगन हम इस तरह से लिखेंगे, नहीं मिलेगा जीवन दोबारा, प्रदूषण मुक्त हो पर्यावरण हमारा। उसके बाद हम अपना उपसंहार लिखकर निबंध का एंड कर देंगे। उपसंहार, मानव ने आधुनिकता और वैज्ञानिकता के नाम पर प्रकृति का दोहन किया है। परिणाम स्वरूप हमारी धरती प्रदूषित हो गई है और इसका जिम्मेदार केवल और केवल मनुष्य है। सरकार को चाहिए कि अभियान चलाकर जन जन को इस समस्या के प्रति जागरूक करे और हम सबको भी एक जिम्मेदार व्यक्ति बनकर निजी स्तर पर संकल्प लेकर पर्यावरण को बचाने का प्रयास करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने अपने निबंध का उपसंहार लिख लिया है। उपसंहार में हमें अपने निबंध का निष्कर्ष लिखना होता है कि पूरे निबंध का क्या निष्कर्ष निकल कर आ रहा है। तो इस निष्कर्ष में हमने ये लिखा है कि सरकार को इस समस्या के प्रति लोगों को जागरूक करना चाहिए, सरकार इसके लिए अभियान चला सकती है। उसके बाद हम निजी स्तर पर क्या-क्या कर सकते हैं, कौन-कौन से प्रयास कर सकते हैं प्रदूषण की समस्या के समाधान हेतु, वो हमने निष्कर्ष में लिख दिया है कि हमें जिम्मेदार व्यक्ति बनकर खुद भी प्रयास करने चाहिए। तो ये सब लिखकर हम लास्ट में एक स्लोगन लिख देंगे, जिम्मेदार नागरिक का कर्तव्य निभाएं, पर्यावरण को प्रदूषण मुक्त बनाएं। तो इस तरह से हमने स्लोगन लिख दिया है। ये जो स्लोगन है हमारे निष्कर्ष के जो वर्डिंग है, निष्कर्ष में जो जो हमने लिखा है उससे रिलेटेड होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप भी पर्यावरण प्रदूषण पर एक प्रभावशाली निबंध लिख सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।